हेलो, ओके ठीक है, आप लोगों को आवाज आ रही है तो ओके, अभी हम बात कर सकते हैं। अगर कुछ भी क्वेरीज है तो आप लिखिए, ठीक है, और मैसेज में लिखिए, मेरे को दिख जाएगा मैसेज, तो उसके बाद में फिर बात करते हैं। अभी अभी मैं सबसे पहले एक बार ये बात करते हैं, ठीक है, कि जो अभी ऑफिस में आ रहे हैं ना, तो एक तो आप लोग ये देखा करो प्लीज कि उस दिन कोई लीव तो नहीं है, मतलब कोई गजेटेड छुट्टी नहीं है, सरकारी छुट्टी तो नहीं है। तो उसमें मेरे को भी हर्ट होता है, मेरे को फिर ये होती है कि आप लोग इतनी दूर से आ रहे हो, फिर ऑफिस क्लोज है। तो उसका रीजन ये होता है कि आप आने से पहले, जब भी आप टिकट बुक कराए, अगर दूर से आ रहे हो तो आप आने से पहले ये देख लीजिए कोई हॉलीडे तो नहीं है, ठीक है। उसमें क्या होता है ना कि आप लोग आ भी जाते हो और फिर फोन करते रहते हो, स्विच ऑफ मिलता है। एक्चुअली क्या है कि जो कंपनी के जो नंबर्स है वो टाइम से ही ओपन होते हैं और टाइम से ही ऑन ऑफ रहते हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि दस साढ़े दस बजे ऑन हो जाएँगे और पाँच से और छह बजे के बीच में वो ऑफ हो जाते हैं, और वो नंबर यहीं पे रहते हैं कंपनी के पास में। ऐसा नहीं है कि स्टाफ उनको अपने पास में रखता है। तो आप लोगों को ये शिकायत थी कि जी अगर हम ऑफिस के टाइम के बाद में आ रहे हैं तो नंबर स्विच ऑफ रहता है। तो कुछ ऐसे भी एप्लीकेंट कभी-कभी माइंड में ये चीजें नहीं रहती है कि आज संडे है, वो संडे को भी कॉल करते हैं, ठीक है, फिर नेक्स्ट डे कॉल करते हैं जी हम पूरा दिन कल कॉल करते रहे, आपने उठाया नहीं। तो मेरा मेन कंसर्न ये है कि पहले छुट्टी देख लो, छुट्टी तो नहीं है। अगर ऑफ तभी रहेगा, स्विच ऑफ तभी रहेगा मोबाइल जब आ, कोई छुट्टी है, इसके अलावा स्विच ऑफ नहीं रहेगा मोबाइल, ठीक है। और अभी मैं ऑफिस में रहूंगा तकरीबन नेक्स्ट वीक, मंडे या ट्यूसडे मैं ऑफिस में नहीं हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं बाहर था तो वहां से मैं आया हूँ आज। तो उसके बाद में फिर मैं मिल सकता हूँ आप लोगों को। आने से पहले एक बार अपना अपॉइंटमेंट वगैरह फिक्स कर लेना। और अभी भी एक बार मैसेज देख लेते हैं, ठीक है। बहुत ही टी के ब्लॉगर सर, आप क्रोएशिया का काम हो सकता है, क्रोएशिया का काम हो जाएगा, ठीक है। एक्चुअली क्या है कि अभी थोड़ी प्रॉब्लम आ गया है। हम ही एक ऐसे कंसल्टेंट थे, चाहे हम प्रोफाइल प्रोसेस कर रहे हैं, आप इस चीज को समझना, चाहे प्रोग्राम की प्रोफाइल है, चाहे आप visit visa, tourist visa, PR apply कर रहे हो या स्टडी वीजा कर रहे हो या कहीं भी यूरोप का कोई भी वर्क परमिट अप्लाई कर रहे हो, तो शायद पूरे दिल्ली एनसीआर में, वेस्ट यूपी, पंजाब, हरियाणा में हम ही एक अकेले ऐसे कंसल्टेंट है जो बहुत ही मिनिमम चार्ज करते हैं। मतलब जो आपसे लाखों में कर रहे हैं ना, हम वो स्टार्टिंग के थाउजेंड में काम कर रहे हैं। लेकिन क्रोएशिया में अभी प्रॉब्लम क्या आ गई है कि वहां पे उन्होंने चार्जेस बढ़ा दिए हैं। क्या चार्जेस बढ़ाए हैं, और तो एक बार आप फोन कर लेना ऑफिस में, ठीक है, स्टाफ आपको बता देगा, या विजिट कर सकते हो तो बहुत अच्छा है। देखो फोन पे वो चीजें नहीं पता चलती है ना, इस तरीके से बात होती है। अगर आप कहीं आसपास से हो तो आप ऑफिस में आओ, और स्टाफ से मिल के जाओ, जो भी क्वेरीज है उनको आप पूछ सकते हो उनसे। आ, अभी मेरे को मालूम नहीं है पूरा नाम क्या है ए डबल एफ़ वाई तो शायद शॉर्ट में लिखते हो आप लोग। सर मेरा प्रोसेस डिले हो गया है न्यू ब्रंसविक के लिए। रिजेक्ट हो सकता है या नहीं है? देखो मैं बताता हूँ, जब प्रोग्राम में प्रोफ़ाइल हम प्रोसेस करते हैं ना तो आई थिंक मैं सबसे और स्टाफ भी एक ट्रांसपेरेंसी के साथ में बात करते हैं। हम लोग बोलते हैं कि सपोज़ करो महीने में हमने पचास फ़ाइल लगाई है तो उसमें क्या होता है कि पचास की पचास ओके नहीं होती है, वहाँ से एक रेशो रहता है एट्टी नाइन्टी परसेंट का। अभी तो ब्रंसविक ने प्रोग्राम भी बंद कर दिया है, ठीक है, कुछ टाइम के लिए, परमानेंट नहीं है, कुछ टाइम के लिए। ऐसी बात नहीं है कि वहाँ से अभी कोई भी पॉजिटिव रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है। आई थिंक मेरे पास में कुछ हो गए। ये देखिए, ये ब्रंसविक का ही है, ठीक है। ये बारकोड है, इसको स्कैन कर दे तो इसको आपको डिटेल पता चल जाती है, ईच एंड एवरीथिंग है। प्रोग्राम के बंद होने के बाद भी रेस्पॉन्स आ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि अगर आपकी अगर टाइम लिमिट ज़्यादा हो गई है, देखो तो हम पॉजिटिव लेके चलते हैं तो भी आ सकता है, लेकिन आपने अप्लाई किया है और आपको टाइम हो गया पाँच महीने छह महीने के आसपास, तो फिर इसका मतलब यह है कि आपकी जो प्रोफ़ाइल है उस पर रिजेक्शन आ गया है, ठीक है। और ये चीज़ हम पहले बता देते हैं, आई थिंक ये आप लोगों को सबको पता है, ऐसा कुछ नहीं है कि हिडन रखते हैं कुछ भी। तो बाकी एक बार देख लेते हैं और क्या है। ठीक है ब्लॉगर सर, चार्जेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। नहीं, चार्जेस के प्रॉब्लम होते हैं, उसका रीजन क्या है ना कि मिनिमम अमाउंट के बाद भी फिर बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे हैं कि सर पूरी फीस नहीं दे सकते और आप इतनी ले लो, उसके लिए भी हम एग्री कर जाते हैं। लेकिन अब जब उनका चाहे पॉजिटिव भी आ रहा है ना रेस्पॉन्स वहाँ से, तो वो फिर जो हमारी फीस है उसको देने में प्रॉब्लम करते हैं कि सर नहीं, सर अभी नहीं है, पंद्रह दिन बाद कर दूँगा, सर वहाँ पे पहुँचने के बाद में कर दूँगा, तो ये सब चीजें होती है। तो अब आप देखो, एक कंसल्टेंट आपसे पहले ही स्टार्टिंग में दो चार लाख रुपए ले लेता है और आप उसको दे भी देते हो, वहाँ से कुछ कंफर्मेशन नहीं है कि होगा भी या नहीं होगा। सबसे पहली चीज आप इस चीज को माइंड में रखो, क्या चीज कि कनाडा, यूके, ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने क्या किया हुआ है, डायरेक्ट वर्क परमिट बिल्कुल नहीं है, ना के बराबर है वहाँ पे। कोई भी अगर आपको बोल रहा है जी बीस लाख दे दो जी, पच्चीस लाख दे दो, ठीक है, तो समझो कि पांच परसेंट उनमें सही है, जो काफी क्लोज है या नॉन है वहाँ पे कंपनी, वो उनको प्रोवाइड करा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जितने भी कंसल्टेंट है आपको बोल रहे हैं जी हम यूके से दे देंगे आपको वर्क परमिट डायरेक्ट बीस लाख दे दो, कनाडा से दे देंगे, हर एक यही बोलता है, नहीं दे सकते है। उसका रीजन आप बताओ मेरे को।
जो स्टूडेंट वहाँ पे डिप्लोमा कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, मास्टर डिग्री कर रहे हैं, सबसे पहले प्रेफरेंस वो उनको देंगे। देन कनाडा एक ऐसा कंट्री है जिन्होंने, अभी तो खैर इंडिया और कनाडा का डिस्प्यूट चल रहा है, कनाडा ने जो टूरिस्ट वीजा है उसके लिए चार साढ़े चार लाख जॉब रिजर्व कर दिया सिर्फ टूरिस्ट वीजा वालों के लिए, क्योंकि उनको क्या है कि इमिग्रेंट लेने वहाँ पे, उनका जो टारगेट है वो पूरा नहीं हो पा रहा है। 2025 के लिए इन्होंने और ज्यादा टारगेट कर दिया है, तकरीबन इनको 10 से 12 लाख के आसपास इमिग्रेंट लेने हैं, नए नए प्रोग्राम ओपन कर रहे हैं। जब कनाडा नए प्रोग्राम ओपन कर रहा है, बाकी अदर कंट्री नई प्रोग्राम ओपन कर रही है, तो हाउ कैन पॉसिबल कि अदर जो कंसल्टेंट है वे आपको प्रोवाइड करा देंगे डायरेक्ट वर्क परमिट। कनाडा बोल रहा है भाई साहब मैंने किया है, आप लोगों के लिए ओपन कर दिए प्रोग्राम, उनमें आओ, क्यों दूसरे कंसल्ट कंसल्टेंट के पास में जा रहे हो, खुद को चीट करा रहे हो वहाँ पर, वो आपके साथ में करेंगे। ऐसा नहीं है कि वो आपको बोलेंगे अच्छा बाबूजी हमें आपने इतना पैसा दे दिया, लो जी वर्क परमिट ले लो। कंसल्टेंसी में यहाँ पे ऑफिस में हर महीने कम से कम 10 से 12 एप्लीकेंट ऐसे आते हैं जो अपने 8 से 10 लाख रुपए कहीं ना कहीं एंड करके बैठे हुए और लास्ट में बोलते हैं कि सर ये मेरा हो गया है, अभी आप बताओ क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अगर जिनका बहुत ही ज्यादा क्लोज है वो वहाँ से वर्क परमिट निकलवा के दे सकते हैं, बाकी इस चीज में कहीं फंसना नहीं है। अपनी प्रोफाइल स्ट्रांग बनाओ, अपना जो सीवी है, जो कंट्री है उसके अकॉर्डिंग आप अपना सीवी बनाओ। ऐसा नहीं है कि आपने सीवी बनवा लिया यूरोप का और उसके उठा के आपने कनाडा में, यूके में या ऑस्ट्रेलिया में अप्लाई कर दिया, नहीं आएगा। हजार जॉब आप कर लो, नहीं आएगा। और कोई भी एम्प्लॉयर ऐसा नहीं है जो मैनुअली बैठ के आपका सीवी देखेगा। ठीक है, एटीएस के थ्रू आपका सीवी स्कैन होता है, एटीएस के थ्रू ही उसके ही अकॉर्डिंग आपको अपना सीवी बनाना हुआ है। अगर आपको सीवी की कुछ भी रिलेटेड आपको सर्विस चाहिए, आपको नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर ईमेल डाल दूँगा, स्टाफ से कांटेक्ट करो, डॉक्यूमेंट्स भेज दो, एक्सपीरियंस भेज दो, किसी भी फॉर्मेट का अपडेटेड सीवी भेज दो, हम बना के आपको दे देंगे। राधे सर, न्यूजीलैंड का सीजनल वर्क वीजा चल रहा है क्या? पहले बंद हो गया था, फिर उन्होंने 20 दिन के लिए ओपन किया था, ठीक है, अभी नवंबर में दोबारा ओपन होने जा रहा है और बहुत बेहतरीन ओपन होने जा रहा है। जो लास्ट सीजन, जो सीजनल वीजा था उसमें इनका हॉर्टिकल्चर एंड विटीकल्चर था, अब की बार मोस्टली सारी की सारी स्किल इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास में रहेगी। जो न्यूजीलैंड का सीजनल वीजा है ना, सबसे बेटर क्या है ना उसमें, सबसे बेटर ये है कि जो लास्ट सीजनल वीजा निकाला था लास्ट ईयर, इन्होंने 15-20 दिन का आपके पास टाइम था कि आपको कंट्री मूव, कंट्री से लीव करना ही करना है। लेकिन अब की बार क्या है कि आपको 2 महीने का टाइम दे रहे हैं और वो बोल रहे हैं कि अगर आपका एम्प्लॉयर से आपकी बात सही बनती है तो उसको एक्सटेंड करा लो आप, और नहीं तो 2 महीने के अंदर अंदर दूसरी जॉब ढूंढ लो।
अच्छा है, सैलरी अच्छी है, ढाई तीन साढ़े तीन चार लाख के आसपास इसमें सैलरी है। लॉन्ड्री आपको कंपनी देगी इसमें, और लास्ट वाले में भी दी थी, ठीक है। अकोमोडेशन दे रही है, आना जाना कंपनी दे रही है, ओवर टाइम आपको दे रही है, सैलरी अच्छी, इंश्योरेंस दे रही है, हेल्थ कार्ड बना के दे रही है, और क्या चाहिए, ठीक है। और अब की बात तो सबसे अच्छा क्या है, सीजनल वीजा में जो अभी शुरू होने वाला है पंद्रह दिन के अंदर अंदर, कि एयर टिकट भी आपको कंपनी देगी। तो अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लो पहले ही मैं बता रहा हूँ। और ऐसा नहीं है कि आप हमारे ही थ्रू अप्लाई करना है, अगर आप दूर से भी है, कोई भी वहां पे कंसल्टेंट है जिसको 10 से 12-15 साल के आसपास का एक्सपीरियंस है, उनके थ्रू आप अप्लाई करा सकते हो। लेकिन अगर वो इस चीज में परफेक्शन है उनके पास में, तभी आप अप्लाई करना। कहने का मतलब ये है कि अगर आप 10 फाइल आप लोग अप्लाई करो और जिस कंसल्टेंट को इसका एक्सपीरियंस नहीं है 10 फाइल वो प्रोसेस करे और सेम वही 10 प्रोफाइल हम प्रोसेस कर सकते हैं, तो I am damn sure कि हम आपको 6 से 7 प्रोफाइल पर पॉजिटिव रेस्पॉन्स लेके दे देंगे। न्यूजीलैंड का जो सीजनल वीजा है हमारे पास में रिकॉर्ड इनविटेशन आया है, ठीक है, एक एक दिन में 10 से 12-15 के आसपास इनविटेशन आया है। मैंने लास्ट अभी इंस्टाग्राम पे जो नया हैंडल है उसमें मैंने वीडियो डाली और उसमें दिखाए एक ही दिन में 13 इनविटेशन आए हमारे पास में जो पॉजिटिव रेस्पॉन्स के न्यूजीलैंड सीजनल वीजा से। Mohammad name, good afternoon sir, good afternoon नैन। बाकी और क्या है, अभी नीलेश ने अभी किया था अप्लाई न्यूजीलैंड का, अभी कोई अपडेट नहीं आया। आप कुछ टाइम और वेट कर लीजिए, ठीक है। न्यूजीलैंड से भी अपडेट आ रहे हैं अभी, जो लास्ट हमने अप्लाई किया था, तो हो सकता है कि वहां से आपका पॉजिटिव रेस्पॉन्स आ जाए। और अगर पॉजिटिव रहे या नेगेटिव रहे, कुछ ना कुछ जो भी रहेगा आपको बता दिया जाएगा। देखो एक चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं कि बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे हैं जो ऑफिस में बोलते हैं कि सर आपने अपॉइंटमेंट फीस की हुई है। पहले तो हम जो अपॉइंटमेंट फीस थी तो वो 2000 के आसपास थी, अभी 1000 के आसपास है। मैं आपको एक छोटी सी मैं एक आपको एक बात बताता हूं कि जब हमने स्टार्टिंग में ये पहले कंसल्टेंसी में रन करता था दुबई से, ठीक है, दुबई में मैंने काफी टाइम चलाई है, उसके बाद में तकरीबन 4-5 साल से हम इंडिया से रन कर रहे हैं इसको। और एक नया ऑफिस हम अभी पुणे में ओपन करने जा रहे हैं, नेक्स्ट मार्च अप्रैल या मई, इन 3 महीने के अंदर अंदर वो रेडी हो जाएगा और रन करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो मैं तो मिलूंगा मेरठ के ऑफिस में ही, लेकिन जैसे भी मैं पुणे आया करूंगा मैं आप लोगों को मैसेज डाल दूंगा यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम पे, हम लोग वहां पे भी मिल सकते हैं।
मैं आपको एक चीज बता दूँ, जब हमने स्टार्टिंग में यहाँ पे कंसल्टेंसी स्टार्ट की है ना इंडिया में, तो हमने सब चीजें फ्री की थी, सब चीज। हम जो सीवी बनाते थे, जो भी उसका चार्ज करते हैं हम लोग, वो भी हम फ्री में बना के देते थे। जो भी मेरे पास में आते थे, ठीक है, कोई अपॉइंटमेंट फीस नहीं थी, ठीक है। उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट्स चार्ज थे, बहुत सारे एप्लीकेंट है जिनका हमने फ्री में अप्लाई किया है। तो हमने एक मोटो रखा था कि जो भी एप्लीकेंट है उनको इधर उधर ना भटकना पड़े, उनको ना एक अच्छी सर्विस देंगे। लेकिन हमारी मजबूरी हो गई उस चीज को लेके। क्या हो गई कि एक तो सीवी बहुत सारे आने लगे, और मतलब जिसको कोई बनवाने का मतलब ही नहीं है ना सीवी का, वो भी सीवी जी मेरा सीवी बना के भेज दो आप। अच्छा, फिर दूसरी बात क्या हुई कि हमने अराउंड सात सौ साढ़े सात सौ सीवी हमने फ्री में बना के दिए स्टार्टिंग में। बहुत सारे एप्लीकेंट ऐसे हैं जो हमारा पुराना चैनल है, ठीक है, आप मेरी पुरानी वीडियो देखोगे, मैंने पुरानी वीडियो में सबको बोला है कि जिसको भी सीवी बनवाना है फ्री में आप मेरे को भेजो और मैं आपको भेजूंगा। वो वीडियो वहां पे है, कोई डिलीट नहीं हुआ है वीडियो। तो उसमें क्या है ना कि जब एक जहां पे एक फ्री वाला आ जाता है ना माइंड में, तो दुनिया भागती है उस तरफ, समझ रहे हो। वो ये नहीं सोचते हैं कि स्टेप बाय स्टेप, या फिर समझो आपने मेरे को कोई सीवी भेज दिया, मैं उसका कोई चार्ज नहीं कर रहा हूं और आपको बता दिया जी दस दिन में मिलेगा, तो उस दस दिन का वो लोग वेट नहीं करते। उसमें क्या करते थे, डेली फोन करना है जी, फिर स्टाफ के साथ में बदतमीजी से बोलना। तो ये सब चीजें देख के ना हमने क्या कि हम इसकी एक मिनिमम फीस कर देते हैं। पहले हमने अपॉइंटमेंट की टू थाउजेंड फीस की, फिर मेरे को लगा कि नहीं यार एप्लीकेंट की जेब पे कुछ ज्यादा ही बोझ चला जाएगा, तो हमने उसको वन थाउजेंड कर दिया, सीवी की सीवी चार्ज कर दिए, ठीक है। तो ये सब चीजें स्टेप बाय स्टेप इसलिए हुई है, नहीं हर चीज ऑलमोस्ट हमारे पास में जो भी हम सर्विस प्रोवाइड कराते थे, एक तो मिनिमम चार्ज ले रहे थे और उनमें से हम तकरीबन थर्टी परसेंट की जो सर्विस है वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे थे। तो ये मजबूरी हुई है कि हम लोगों ने सब चार्ज लेना शुरू कर दिया है। आ, आ, मेरे को पता नहीं है नाम क्या है इनका, क्योंकि ये बांग्लादेशी में लिखा हुआ है, I think वेजान, मैं बांग्लादेशी है भाईजान, ओके भाईजान मैं बांग्लादेशी है, कुवैत में काम करता है सत्रह साल से, आ, लेकिन कोई सर्टिफिकेट नहीं है। मेरा काम मालूम है, जैसा kitchen helper, small car driving, butcher work, cook, Arabic food और फूड्स। देखो बहुत सारी कंट्रीज है जो मिनिमम एजुकेशन के लिए वहाँ पे वीजाज निकालती है, खासकर सीजन के लिए वीजा निकालती है, ठीक है। जैसे जर्मन है, इटली है, इन दोनों ने निकाला हुआ है, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। सैलरी भी अच्छी है उसमें, मतलब ठीक ठाक नहीं है, बहुत अच्छी सैलरी है। इटली आपका जो वीजा है उसको एक्सटेंड भी कर रहा है, तकरीबन दो साल के लिए उसको एक्सटेंड भी कर रहा है। तो अगर आपकी एजुकेशन नहीं है या लो है तो आप सीजनल वीजा में एक बार ट्राई कर सकते हो, वहां से रेस्पॉन्स आपको मिल जाएगा।
अफसान, सर मेरा कमेंट नहीं आ रहा है क्या? आ रहा है अफसान, मेरे सामने अभी आया है आपका कमेंट। और बाकी तो यही है, ठीक है। और अभी जो भी हमारा इंस्टाग्राम का नया हैंडल है, आप उसको जाओ और एक बार उसको फॉलो कर लो। अभी जो नया हमारा बना है, अभी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर भी किया था। एक्चुअली जो पुराना हैंडल था उसमें हमने थर्ड पार्टी को प्लग इन करा दिया था और इंस्टाग्राम से हमने परमिशन ली थी, तो नहीं ली परमिशन, तो इसलिए उन्होंने क्या है कि उसको शट डाउन कर दिया। अभी मेल पे बात चल रही है, अगर उसको ओके कर देते तो वेल एंड गुड, नहीं तो नया इंस्टाग्राम हैंडल है, आप उसको जाके फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम का भी मैं नीचे लिंक मेंशन कर दूंगा, वीडियो को शेयर कर लीजिए एक बार, क्योंकि इस पे क्या है कि अभी जब हम लाइव है, ज्यादा हम लोग लाइव नहीं है क्योंकि इस पे ज्यादा सब्सक्राइबर नहीं है। और जो पुराना चैनल है, पुराना चैनल पे मैं जानबूझ के लाइव नहीं आया हूँ, तो मैंने सोचा है कि नए पे ही एक बार, ठीक है, तो आप लोगों के साथ में रूबरू करते हैं, डिस्कस करते हैं live. Omkar Singh sir, tractor mechanic में आईटीआई करी है, किस कंट्री में अप्लाई कर सकते हैं? ओंकार जी आपके लिए तो बहुत बेस्ट है, जिस भी कंट्री में सीजनल वीजा है, जैसे ब्रंसविक वहां पे दो साल के लिए वीजा देता है और उनके पास में हॉर्टिकल्चर के लिए, ठीक है, तो उसमें वैकेंसीज निकलती है और पर्टिकुलर वो ट्रैक्टर मैकेनिक या ट्रैक्टर ड्राइवर के लिए मेंशन करते हैं उसमें, ठीक है, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। उसमें रेस्पॉन्स भी ब्रंसविक से बहुत अच्छा आ रहा है। बाकी कुछ भी अगर आपको लग रहा है तो नीचे दी जो डिस्क्रिप्शन में आपको मेल मिलेगी, फोन नंबर मिलेगा, मंडे टू सैटरडे आप कॉल कीजिए, मेल कीजिए, स्टाफ से आराम से बात कीजिए। और मेरी एक रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट क्या है कि देखो जब भी हम अप्लाई करते हैं ना तो टाइम वरी करता है। बहुत सारे एप्लीकेंट का ऐसा भी है कि वो टाइम से पहले आ जाता है, बहुत सारे एप्लीकेंट है जिनका पंद्रह दिन बीस दिन लेट भी हो जाता है। तो मेरी आपसे लोग से ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आप स्टाफ से बात करो ना तो बहुत ही हम्बल तरीके से आप लोग बात करो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि स्टाफ सिर्फ आप लोगों की एक बंदे के कॉल के लिए बैठा है। स्टाफ को क्या करना होता है, बहुत सारे काम है, डॉक्यूमेंटेशन का भी काम है, कॉल भी पिक करनी है, ठीक है, डॉक्यूमेंट्स आगे जो प्रोसेस करता है डिपार्टमेंट उसको भी अपडेट देनी है, अकाउंट डिपार्टमेंट को अपडेट देनी है, तो बहुत सारे काम होते हैं। फिर लंच टाइम भी रहता है बीच में, और बहुत सारे ऐसे भी है जो बीच में स्टाफ की कुछ स्टाफ की ट्रेनिंग के लिए चले जाते हैं स्टाफ, ठीक है, तो स्टाफ कभी कभी कम रह जाए। तो कुछ भी ऐसी क्वेरी है तो आप मेल कर दीजिए कि सर या मैम मैं इतने टाइम से कॉल कर रहा हूँ, कॉल पिक नहीं हो रही है, दो दिन से कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप हम्बल तरीके से आप बात कीजिए, बाकी सब कुछ आपकी क्वेरी का जवाब आपको मिल जाएगा।
Satish sir UK seasonal visa का अप्लाई किया था, ठीक है, I didn't any update. कोई बात नहीं है सतीश, आपके साथ साथ में जो आपकी प्रोफ़ाइल है मेरे माइंड में आ गई है, आपके साथ साथ में बहुत सारे एप्लीकेंट हैं जिनका अप्लाई किया है, उस वाले स्लॉट से अभी किसी का नहीं है। दैट्स मीन कि ना किसी का नेगेटिव इंपैक्ट आया ना किसी का पॉजिटिव इंपैक्ट आया। तो अभी हम लोग वेट कर रहे हैं, जैसे भी उस स्लॉट में से आने शुरू हो जाएँगे आपको मेल आ जाएगी और जो भी वहाँ से आएगा आपके साथ में शेयर भी कर देंगे उसको। ओके, अभी आप वेट कीजिए, कोई नेगेटिव या पॉजिटिव इंपैक्ट कुछ नहीं आया। मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि वहाँ से रिजेक्शन आ गया, अभी बी पॉजिटिव आ जाएगा वहाँ से। बाकी तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ठीक है। और मेरी ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिए, जो भी मैं वीडियो डालता हूँ, ठीक है, चाहे वो इंस्टाग्राम पे हो, टेलीग्राम पे हो या नए चैनल पे या पुराने चैनल पे। और मोस्टली मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता हूँ ऑफिस में, तो जब भी अगर आप लोगों को अपॉइंटमेंट लेना है या कुछ भी लेना है तो आप एक बार पहले पूछ लो, अगर पर्टिकुलर मुझसे मिलने आ रहे हो, नहीं तो यू आर मोस्ट वेलकम, आप आ सकते हो ऑफिस में। मेरठ में हमारा ऑफिस है, आप सुभारती के सामने उतरेंगे, सुभारती के सामने से आप किसी से भी पूछ रहे हैं ना कि ऑयल डिपो या तेल डिपो या पुठा रोड वो कहाँ पे है, उस पे आप 400 मीटर अंदर चलोगे, नीलकंठ की बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उसी के बराबर में पीपी प्लाजा है, उसी के अंदर हमारा ऑफिस है। और आप आओ, यू आर मोस्ट वेलकम, आप कहीं से भी आना चाह रहे हो, स्टाफ आपके लिए है और जो भी क्वेरी रहेगी उनका सॉल्यूशन बताएगा। अगर मैं हूं तो मुझसे भी मिल सकते हो। बाकी इसके अलावा तो अगर कुछ भी ऐसी क्वेरी है आप मेरे को नीचे मेल पे अपनी ईमेल के थ्रू कुछ भी क्वेरी है आप लिख दो, मैं स्टाफ को इंस्ट्रक्शन दे दूंगा, कुछ भी क्वेरी रहेगी वो आपको बता देंगे। जो नई लाइव स्ट्रीम आएगी हमारी, वो मैं कोशिश करूंगा कि शायद नेक्स्ट संडे आए, या तो इसी चैनल पे या पुराने वाले चैनल पे, जिस पे भी रहेगी वो मैं इंस्टाग्राम पे आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। लास्ट के तीन चार जो मैसेज है एक बार उनका मैं रिप्लाई कर दूंगा, उसके बाद में फिर हम लोग लीव करेंगे। अभी पुराने मैसेज है क्योंकि ज़्यादा लोग अभी है नहीं है लाइव, ठीक है, तो आई थिंक नए मैसेज कुछ मेरे को दिख नहीं रहे। बाकी आप लोग आ जाइए फिर ऑफिस में मिलते हैं उसके बाद। अभी ये क्या है, जिसको भी ये लग रहा है ना अभी कि सर मैंने अप्लाई किया, नाम क्या है सर, अप्लाई किया था मैंने और मेरे एम्प्लॉयर से डॉक्यूमेंट्स भी आ चुके हैं, लेकिन अभी टाइम निकल गया। टाइम क्यों निकल गया है? डॉक्यूमेंट्स आगे है, बायोमेट्रिक भी कराया होगा आपका, सब कुछ है, तो कैसे आप हमें एक बार डॉक्यूमेंट्स भेजना, अगर उसमें टाइम होगा एम्प्लॉयर से मैं बात कर लूंगा, ठीक है। उसमें ग्रेस पीरियड में अगर कुछ फीस वगैरह जाएगी तो इमिग्रेशन में कुछ फीस सबमिट करा के उसको दोबारा से हम कोशिश करेंगे, ठीक है। ऐसी ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है कि टाइम निकल गया तो डॉक्यूमेंट्स आ गया तो। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीक और फिर आने वाली वीडियो में। अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो, चैनल को सब्सक्राइब करते रहना। इसी के साथ में दोस्तों जय हिंद।